हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का genuine classes में। प्रयोगशाला सहायक lab assistant PTT Rajasthan police के संदर्भ में हमारी एक सीरीज चल रही थी जिसमें rajasthan GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम पढ़ रहे थे। आज rajasthan GK के मिक्स क्वेश्चन मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, एज ए प्रैक्टिस आपकी करवाने वाला हूं और आप लोग भी एज ए टेस्ट इसको लेना। आप ये देखना कि आप कितने क्वेश्चन कर पाएंगे 50 में से, क्योंकि अगर rajasthan GK की बात करें इसमें history, art and culture, geography, lab assistant में लगभग 50 क्वेश्चन ही आपको मिलेंगे इसके। तो इन 50 क्वेश्चन में से आप कितने क्वेश्चन कर पाते हैं आज आप मुझे बताना। एंड तक आपको क्लास को लेना है। जिसने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया है वो सेशन को शेयर करें, लाइक करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आज़ादी से पहले राजस्थान का क्षेत्र कहलाता था। तो आज़ादी से पहले राजस्थान का क्षेत्र कहलाता था राजपूताना, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत या बंग प्रदेश। दोस्तों आप सभी को पता है आज़ादी से पहले अगर हम बात करें राजस्थान की तो इसे राजपूताना कहते थे, ठीक है ना। राजपूताना के नाम से इसे जाना जाता था इस क्षेत्र को। इसमें कई छोटे छोटे जो है, कई छोटे बड़े प्रांत थे, मतलब इसमें जो है रियासतें थी, इसके अलावा और भी जो है इसमें छोटे छोटे राज्य थे इसके अंदर, ठीक है ना। बाद में इसको जो है विलय कर लिया गया, भारत संघ के अंदर इसको विलय कर लिया गया बाद में, ठीक है। और बाद में जो है इसका नाम जो है राजस्थान पड़ा। तो अभी जो है आज़ादी से पहले इसका नाम था Rajputana, option A. Next question, Rajasthan के इतिहास के प्रणेता किसे कहा जाते हैं? तो बहुत अच्छा सवाल है कि भाई राजस्थान के इतिहास के प्रणेता कहे जाते हैं, क्या आंसर होगा बताइए दोस्तों। कर्नल टॉड होगा, हेरोडोटस होगा, जॉर्ज थॉमस होगा या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा आंसर क्वेश्चन नंबर 2 का बताइए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर क्या होगा? राजस्थान के इतिहास के प्रणेता कहे जाते हैं colonel Tod, Herodotus, George Thomas, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 2 का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका colonel Tod. Colonel James Tod इसका राइट आंसर है। कर्नल जेम्स टॉड को क्या कहते हैं? राजस्थान के इतिहास का प्रणेता कहते हैं। राजस्थान में पाई जाने वाली ताम्र पाषाण संस्कृति है, बताइए। आहड़ है, कालीबंगा है, ए और बी दोनों हैं या इनमें से कोई नहीं। तो ताम्र पाषाण संस्कृति की अगर हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ए और बी दोनों। क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों हो जाएगा। आहड़ संस्कृति और कालीबंगा संस्कृति हो जाएगा। कालीबंगा आपको पता ही है, काली चूड़िया हनुमानगढ़ में स्थित है, हनुमानगढ़ क्षेत्र में। तो राजस्थान में पाई जाने वाली ताम्र पाषाण संस्कृति आहड़ और कालीबंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का वह स्थल जो हड़प्पा को तांबे की वस्तुएं और आपूर्ति करता था, क्या आंसर होगा? कालीबंगा होगा, ठीक है ना, मिथल होगा, गणेश्वर होगा, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 4 का आप लोग आंसर करें, जल्दी से बताएंगे। सेशन को लाइक कर ले सभी लोग। बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन, rajasthan GK के mix question as a test मैं आपको पढ़ा रहा हूं। आप लोग बताइए कि क्या आंसर होगा, कितने आपके सही हो रहे हैं ये भी आप लोग बताइए। तो राजस्थान का वह स्थल जो हड़प्पा को तांबे की वस्तुओं की आपूर्ति करता है, कालीबंगा, मीथल, गणेश्वर, ये इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर है गणेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का वह स्थल जो पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य प्रस्तुत करता है, दर, आहड़, कालीबंगा, बागोर। तो पशुपालन राजस्थान में बहुत ज़्यादा प्रचलन में है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है बकरी, गाय, भैंस, इन सब का जो है यहाँ पर पशुपालन में योगदान है इन सभी पशुओं का। तो राजस्थान में पशुपालन कृषि दोनों ही प्रचलन में है। तो यहाँ पर जो है इसके प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं किसमें, दर के अंदर, आहड़ के अंदर, कालीबंगा के अंदर, बागोर के अंदर। राइट आंसर दोस्तों Bagor, option D. Next question, किसने राजस्थान के गणराज्य व्यवस्था के सदा के लिए समाप्त कर दिया? तो राजस्थान की अगर हम गणराज्य व्यवस्था की बात करें, राजस्थान की गणराज्य व्यवस्था की बात करें तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा सिक्स में वो हो जाएगा हुण। क्या हो जाएगा? हुण। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाजनपदों में से राजस्थान में स्थित महाजनपद। अगर हम पूरे भारत की बात करें तो पूरे भारत में सोलह महाजनपद थे, जिसमें से राजस्थान में विद्यमान जनपद की बात करें मत्स्य था आपका, सीवी जनपद, सूरसैन, जांगल जनपद, ये बाद में महाजन में परिवर्तित हो गए थे, ठीक है ना। तो महाजनपदों में राजस्थान में स्थित महाजनपद थे। इसका राइट आंसर जो होगा क्वेश्चन नंबर सेवन का वो हो जाएगा ए और बी दोनों, मत्स्य अवंती दोनों ही इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर रेगुलर मेरी फ्री स्पेशल क्लास होती है एसएससी कैटेगरी में, एसएससी नॉन टेक्निकल कैटेगरी में सामान्य ज्ञान में पढ़ाता हूं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें जीके या सामान्य ज्ञान आता है, history, political, geography, economic science के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो बहुत ही शानदार क्लास है आज शाम को आठ बजे और रेगुलर होती है। मेरी क्लास का नाम है मातोजी सलाम सीरीज, आपके माँ का सपना पूरा करने वाली सीरीज दोस्तों। और आज शाम आठ बजे बहुत ही शानदार क्लास होने वाली है, बिल्कुल फ्री क्लास है, कोई बच्चा आ सकता है। लगभग सौ क्वेश्चन रोजाना मैं वहां पर पढ़ाता हूं। अनलॉक कोड आप लोग लगाएं G E N U I N E ten, इससे आपकी क्लास फ्री अनलॉक हो जाएगी। बिल्कुल फ्री क्लास है, क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी। अनलॉक कोड लगाना GENUINE10। आपको कभी भी कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो रोजाना शाम को आठ बजे लाइव क्लास होती है, वहां पर आके आप पूछ सकते हैं। किसी भी जो है आपका डाउट हो, कोई भी एजुकेशनल अपडेट हो, किसी के डाउट आप पूछ सकते हैं लाइव आकर। मैं लाइव रहता हूं शाम को आठ बजे, तो आज भी शाम को आठ बजे बहुत ही शानदार क्लास है, आप लोग जरूर जुड़ें। और अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया तो अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर पे जाके, और non technical SSC non technical में जाके आप मुझे फॉलो कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस तीरंदाज को अर्जुन पुरस्कार मिला? तो अगर हम अर्जुन पुरस्कार की बात करें कि राजस्थान के किस तीरंदाज को अर्जुन पुरस्कार मिला, श्यामलाल मीणा, निम्बाराम, ये दोनों, इनमें से कोई नहीं। बहुत अच्छा सवाल है और क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर हो जाएगा। आपको पता है श्यामलाल मीणा भी ठीक है, निम्बाराम भी ठीक है, यानी ये दोनों ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में खेल जगत का सर्वोच्च सम्मान किसे दिया जाता है? तो खेल जगत की बात करें वैसे तो महाराणा प्रताप अवार्ड जो है खेल जगत के क्षेत्र में है, लेकिन राजस्थान की बात करें हम, राजस्थान के अंदर जो है खेल जगत क्षेत्र में सबसे बड़ा जो पुरस्कार है वो दिया जाएगा आपका राजस्थान खेल रत्न अवार्ड। जैसे कि अगर हम भारत की बात करें तो भारत में, भारत के अंदर जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया जाता था, जिसका नाम अभी हाल ही में परिवर्तित किया गया ओलंपिक के बाद में, और अभी जो है उसका नाम परिवर्तित करके जो है आ, आपके हॉकी के जादूगर ध्यानचंद के नाम पर रख दिया है। और अभी राजस्थान के अंदर अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा जो पुरस्कार है खेल में वो राजस्थान खेल रत्न अवार्ड है। Next question, question number ten, Moscow Olympic 1980 में राजस्थान की ओर से भारतीय महिला हॉकी टीम का प्रतिनिधित्व किया था। सुनीता पुरी ने, वर्षा सोनी ने, ये दोनों या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर है दोनों, सुनीता पुरी भी और वर्षा सोनी भी राजस्थान से संबंधित। मेजर राजवर्धन सिंह राठौड़ का संबंध किस खेल से है? ये राजवर्धन सिंह राठौड़ की बात करें तो ओलंपिक में पदक जीत चुके हैं। साथ ही आप सभी को पता है कि ये राजनीति में भी रह चुके हैं, आ, मिनिस्टर रह चुके हैं कैबिनेट के अंदर। तो इनका संबंध किस खेल से है? राइट आंसर है निशानेबाजी, शूटिंग से इनका संबंध है। राजस्थान के किस क्षेत्र में कभी मत्स्य क्षेत्र के जो राजा थे विराट की राजधानी विराटनगर थी। तो राजस्थान के किस क्षेत्र में कभी मत्स्य देश के राजा विराट की राजधानी विराटनगर थी और ये कहाँ पर है? जोधपुर के दक्षिण भाग में, जोधपुर के उत्तरी भाग में, अलवर के उत्तरी भाग में, जयपुर के दक्षिणी भाग में। बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका जयपुर के दक्षिणी भाग में। ऑप्शन डी एकदम ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी को ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी माना जाता है? सरस्वती, यमुना, गंगा, इनमें से कोई नहीं। तेरह का जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर तेरह का, वो राइट आंसर हो जाएगा गंगा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका तेरह का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पर गंगा नहीं सरस्वती होगा। ऋग्वेद में सरस्वती को सबसे पवित्र नदी माना गया क्योंकि सरस्वती नदी के तट पर जितने भी वेद उपनिषद की रचना हुई है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला सवाल, सिकंदर महान के आक्रमण के कारण पंजाब से राजस्थान में स्थानांतरण करने वाली जातियां थी सीवी, अर्जुनायन, मालव, ये सभी। फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन डी सभी हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना कब हुई? तो पंद्रह का जो राइट आंसर है बताइए दोस्तों क्या होगा? राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना, तो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन डी चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर। राजस्थान में खेलों के विकास तथा खिलाड़ियों को उचित अवसर एवं प्रोत्साहन प्रदान करने के लिए या इसके उद्देश्य से राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद का गठन किया गया। तो राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद का गठन हुआ क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957। राजस्थान का राज्य खेल बास्केटबॉल, और बास्केटबॉल की शुरुआत कब से होती है? तो सेवनटीन का आंसर उन्नीस सौ अड़तालीस। राजस्थान में अर्जुन पुरस्कार के समान कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो अर्जुन पुरस्कार के समान कौन सा पुरस्कार दिया जाएगा? महाराणा प्रताप, द्रोणाचार्य पुरस्कार, गुरु वशिष्ठ, अर्जुन पुरस्कार। तो अट्ठारह का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा महाराणा प्रताप। तो जैसे हम अर्जुन पुरस्कार खेल रत्न में देते हैं उसी प्रकार से महाराणा प्रताप पुरस्कार भी खेल रत्न खेल के अंदर दिया जाता है, स्पोर्ट्स के अंदर दिया जाता है। राजस्थान सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब से की? अच्छा सवाल है। उन्नीस का आंसर उन्नीस सौ चौरानवे, नाइनटीन नाइनटी फोर इसका राइट आंसर होगा। राजस्थान के लिम्बाराम किस खेल के लिए अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त है? तो लिम्बाराम जी हमने पढ़ा है अभी कि इनका जो संबंध है वो किस खेल से है, तो इनका संबंध तीरंदाजी से है।
शूटिंग से इनका संबंध है। अगला सवाल 21, राजस्थान में सती प्रथा सर्वप्रथम कन्यावध रोकने का प्रयास किया, उदयपुर में, बीकानेर में, जयपुर में, जोधपुर में। बताइए दोस्तों क्या आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 21 का कि राजस्थान में सती प्रथा का काफी प्रचलन रहा और यहाँ पर कन्यावध को रोकने के लिए प्रयास किया गया। 21 का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी बीकानेर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज प्रमुख के पद को राज्यपाल का पदनाम दिया गया। 22 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका यहाँ पर 1956 में, 1956। वृद्ध राजस्थान का प्रधानमंत्री कौन था? तो ट्वेंटी थर्ड का यहाँ पर राइट आंसर है हीरालाल शास्त्री। वृद्ध राजस्थान का प्रधानमंत्री था हीरालाल शास्त्री। अच्छा सवाल है, याद रखना। राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम कब दिया गया? बताइए दोस्तों, राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम, राजपूताने से राजस्थान नाम कब पड़ा? तो ये आप लोगों को बताना होगा कि राजस्थान नाम कब पड़ा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 24 का दोस्तों, जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, 1 नवंबर 1956 को इसका एकीकरण कंप्लीट हो जाता है और एक संपूर्ण राजस्थान बनकर तैयार होता है। राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया कब से शुरू होती है? देखो राजस्थान का जो एकीकरण है 1948 से स्टार्ट होता है और इसके बाद में एक नवंबर उन्नीस सौ, एक नवंबर उन्नीस सौ जो है छप्पन तक इसका निर्माण चलता है। तो 48 से लेकर 56 तक एकीकरण होता है, 7 चरणों में इसका एकीकरण होता है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन ए 1948। डेट की अगर हम बात करें तो 17-18 मार्च होगा इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? नहीं था पूछा गया, तो क्या अजमेर, नीमच, आउवा, जयपुर, क्या होगा आंसर? तो दोस्तों नहीं था इसका आंसर, तो 26 का आंसर हो जाएगा जयपुर। जयपुर नहीं था, बाकी अजमेर था, नसीराबाद, नीमच, आउवा, ये सब जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के केंद्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान रियासतों में सबसे पहले किस रियासत में प्रजामंडल की स्थापना हुई? आगे बढ़ने से पहले सेशन को लाइक कर दो, बहुत ही कम लाइक है, सेशन को लाइक ठोक दो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा रहा हूं, देखते रहिए कितने क्वेश्चन आप सही कर रहे हैं, आपका एज ए टेस्ट यहां पर हो रहा है। राजस्थानी रियासतों में, राजस्थानी रियासतों में सबसे पहले किस रियासत में प्रजामंडल की स्थापना हुई? 27 की अगर हम बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा जयपुर। क्या हो जाएगा? जयपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान नहर का निर्माण निम्नलिखित में से कहां से हुआ? तो राजस्थान नहर का जो निर्माण है वो होता है आपके राजस्थान फीडर की समाप्ति से। और वैसे राजस्थान का राजस्थान नहर को आप किस नाम से जानते हैं? तो इंदिरा गांधी नहर, और इंदिरा गांधी नहर परियोजना सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है। 29, राजस्थान के किस क्षेत्र में सागवान के वन पाए जाते हैं? बहुत अच्छा सवाल है कि सागवान के वन किस क्षेत्र में पाए जाएंगे। बताइए दोस्तों, मध्य में, उत्तर दक्षिण में, उत्तर पूर्व में, दक्षिण में। तो राजस्थान के किस क्षेत्र में सागवान के वन पाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर 29 का जो आंसर है दोस्तों मध्य राजस्थान इसका आंसर होगा। राजस्थान में किस जिले में सिल्वरी कल्चर की, आ, सिल्वरी कल्चर किया जाता है? कोटा, गंगानगर, बांसवाड़ा, बूंदी। कमेंट करके बताओ सिल्वरी कल्चर में किसका अध्ययन होता है। जैसे सेरी कल्चर में रेशम कीट पालन का होता है, ठीक है ना, एपी कल्चर में जो है आपके मधुमक्खी पालन का होता है, उसी प्रकार से जो सिल्वरी कल्चर है इसके अंदर किसका होगा?
ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीस का गंगानगर, ऑप्शन सी, ठीक है ना। हॉर्टिकल्चर की हम बात कर रहे हैं। राजस्थान का सागवान का कौन सा वृक्ष है? तो ये बड़ा ही आसान है, थर्टी वन आपका रोहिड़ा हो जाएगा। टेकुमेला एंडुलेटा इसका केमिकल सॉरी बॉटनिकल नेम होता है। तो राजस्थान का सागवान कौन सा वृक्ष है? रोहिड़ा, ठीक है। रोहिड़ा राजस्थान का राज्य पुष्प भी है और राजस्थान का राज्य जो आपका वृक्ष हो जाएगा खेजड़ी हो जाएगा। राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी है और राज्य पुष्प आपका रोहिड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक देवता गोगा जी का थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे लगाया जाता है? तो गोगा जी का थान जो है कौन से पेड़ के नीचे लगाया जाएगा? बबूल, बरगद, खेजड़ी, पीपल। तो थर्टी टू का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा खेजड़ी। खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम पूछा जाता है क्योंकि ये राजस्थान का राज्य वृक्ष है, तो प्रोसोपिस सिनेरिया इसका वैज्ञानिक नाम होता है, याद रखना। वनों की रक्षा के लिए राजस्थान की अमर शहीद महिला, और आप सभी को पता है अमृता देवी जो विश्नोई संप्रदाय से थी और वनों के संरक्षण के लिए इन्होंने अपनी आत्माहुति दी, अपनी जान दी। इनके साथ काफ़ी सारे लोग, काफ़ी सारे महिलाओं का जो है यहाँ पर देहांत हो गया था, तो इनको जाना जाता है वनों की रक्षा के लिए, संरक्षण के लिए अमृता देवी, राइट आंसर। सागवान के वृक्ष किस जिले में केंद्रित है? बहुत अच्छा सवाल है। और सागवान के वृक्ष की अगर हम बात करें तो थर्टी फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका उदयपुर। सबसे ज़्यादा वन संपदा किस जिले में है राजस्थान के अंदर? तो उदयपुर ही इसका आंसर होगा। दर्रा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये कोटा के अंदर है दोस्तों, है ना। थर्टी फाइव जो है बड़ा ही आसान है। दर्रा जो है घड़ियालों के लिए फेमस है और ये कहाँ पर है? कोटा जिले के अंदर स्थित है। गोडावन जो राजस्थान का राज्य पक्षी है, अभी इसकी संख्या बहुत कम है तो रेड डाटा बुक में शामिल है, ये विलुप्त होने के कगार पर है, बहुत कम संख्या रह चुकी है इसकी। तो गोडावन पक्षी राजस्थान के क्षेत्र में पाया जाता है और थर्टी सिक्स का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा पश्चिमी मरुस्थल में। अगला सवाल, शेरगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में है? कोटा में है, भीलवाड़ा में है, बारा में है, चित्तौड़गढ़ में है। तो शेरगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में होगा दोस्तों? थर्टी सेवन का राइट आंसर है बारा के अंदर। किसमें हो जाएगा? बारा में। नाहरगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में? तो नाहरगढ़ आपको पता ही है, नाहरगढ़ का किला है और नाहरगढ़ का किला जयपुर में है, तो इसका अभ्यारण्य भी जयपुर में ही होगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, केवलादेव घना पक्षी विहार जो साइबेरियन क्रेन के लिए जाना जाता है और पक्षी अभ्यारण्य है जो भरतपुर के अंदर स्थित है, ठीक है ना। सवाल नंबर चालीस, राजस्थान के किस राष्ट्रीय उद्यान में पक्षियों का संरक्षण किया जाता है? तो घना पक्षी विहार, जो घना पक्षी विहार है आपका केवलादेव भरतपुर के अंदर, इसी में किया जाता है। इकतालीस, राजस्थान में बेरिलियम उत्पादक के दो प्रमुख जिले कौन से हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा उदयपुर और जयपुर। क्या हो जाएगा? उदयपुर और जयपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान के किस जिले में प्राकृतिक गैस के बड़े भंडार खोजे गए हैं? ये पूछा गया है, एलडीसी एग्जाम में आ रखा है, बहुत अच्छा सवाल है। बयालीस का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा भीलवाड़ा, ठीक है ना। ओएनजीसी कंपनी के द्वारा ये खोजे गए हैं तेल के भंडार के भाई कौन कौन से जिले में पाए गए हैं। राजस्थान में सोने की खोज का कार्य किस जिले में प्रगति पर है? उदयपुर में, बांसवाड़ा में, झालावाड़ में, कोटा में। प्रगति पर मतलब काम चल रहा है वहां पर सोने की खोज को लेकर। तो तैंतालीस का राइट आंसर है बांसवाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वह कौन सा खनिज पत्थर है? अब खनिजों का अजायबघर कहते हैं राजस्थान को, तो खनिज के लिए जाना जाता है और राजस्थान राज्य में सर्वाधिक कुल विक्रय मूल्य अर्जित करता है। चौवालीस का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बालू पत्थर। क्या हो जाएगा दोस्तों? बालू पत्थर। आंसर कीजिएगा पैंतालीस का, निम्नांकित जिले में से कौन से जिले में टंगिस्टन जो है, टंगिस्टन जिसका प्रतीक डब्ल्यू होता है, सर्वाधिक भंडार पाए जाते हैं? तो 45 का राइट आंसर नागौर के अंदर। नेक्स्ट, खोदरीबा क्षेत्र में खनन संबंधित है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है खोदरीबा वाला, बताओ आंसर। क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर बताइए दोस्तों क्या होगा। खोदरीबा क्षेत्र जिसके खनन से संबंधित है, तांबा, चांदी, मैंगनीज, सीसा, जस्ता। लाइक एज ए लाइक, मतलब ये जो क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा रहा हूं ऐसा लग रहा है पेपर आपका हो रहा है, lab assistant का पेपर चल रहा है, ऐसे ही सेम टू सेम सवाल पूछे जाएंगे इसी टाइप के। तो रोजाना क्लास को देखिए, रोजाना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को प्रैक्टिस करिए। 46 का राइट आंसर है तांबा, कॉपर। निम्नलिखित राज्यों में से जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादक, जिप्सम जिसको गर्म करके पीओपी बनाते हैं, कैल्शियम सल्फेट होता है ये, और इसका सर्वाधिक उत्पादक राज्य जो है 47 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका राजस्थान। विश्व का सर्वश्रेष्ठ लिग्नाइट पाया जाता है, तो यहाँ पर 48 का राइट आंसर पलाना, पलाना के अंदर पाया जाता है। राजस्थान में तांबे की खान आपको पता है काफ़ी फेमस है, ठीक है ना, खेतड़ी झुंझुनू के अंदर जो है तांबे की खान के लिए जाना जाता है। और आखिरी सवाल, रा, राजस्थान में नमक उत्पादन का मुख्य केंद्र तो सांभर दोस्तों, ठीक है ना, सांभर जो एक सबसे बड़ी झील है खारे पानी की और जयपुर के पास में ही है, और राइट आंसर उसका हो जाएगा सांभर। तो ये 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ा दिए हैं। इस सेशन में 200 प्लस लाइक पहुंच जानी चाहिए, तभी अगला सेशन लेके आऊंगा। इसके पीडीएफ मैं आपको genuine classes के ऑफिशियल टेलीग्राम पर मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा, तो वहां पर आप ज्वाइन हो जाना। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।